पहला सैमुल नौमाबाब और बिन्यमीन के कबीले का एक शक्स था, जिसका नाम कैस बिन अभियल बिन सवर बिन बकरोत बिन अफीख था, वो एक बिन्यमीनी का बेटा और जबरदस्त सूर्मा था, उसका एक जवान और खुबसूरत बेटा था, जिसका नाम साूल था, और बनी स्राइल के दर्मियान उससे खुबसूरत कोई शक्स ना था, वो ऐसा कदावर था के लोग उसके कंधे तक आते थे, और साउल के बाप कैस के गधे खो गए, सो कैस ने अपने बेटे साउल से कहा, के नौकरों में से एक को अपने साथ ले, और उठकर गधों को ढूणला, सो वो इफ्राइम के कोहिस्तानी मुल्क और सलेसा की सरदमीन से होकर गुजरा, पर वो उनको ना मिले, तब वो साईलेम की सरदमीन में गए, और वो वहां भी ना थे, फिर वो बिन्यामीनियों के मुल्क में आए, पर उनको वहां भी ना पाया, जब वो सौफ के मुल्क में पहुँचे, तो साउल अपने नौकर से जो उसके साथ था कहने लगा, आ, हम लोट जाएं, ता ना हो के मेरा बाप गधों की फिकर छोड़ कर हमारी फिकर करने लगे, उसने उससे कहा, देख, इस चहर में एक मर्दे खुदा है, जिसकी बड़ी इज़त होती है, जो कुछ वो कहता है, वो सब जरूर ही पूरा होता है, सो हम उधर चलें, शायद वो हम को बता दे के हम किधर जाएं, साउल ने अपने नौकर से कहा, लेकिन देख, अगर हम वहां चलें तो उस शक्स के लिए क्या लेते जाएं, रोटियां तो हमारे तो शादान की हो चुकी, और कोई चीज हमारे पास है नहीं, जिसे हम उस मर्द खुदा की नजर करें, हमारे पास है क्या, नौकर ने साउल को जवाब दिया, देख, पाओ मिसकाल चांदी मेरे पास है, उसी को मैं उस मर्द खुदा को दूँगा, ताके वो हम को रास्ता बता दे, अगले जमाना में इसराइलियों में जब कोई शक्स खुदा से मशवरा करने जाता, तो ये कहता था कि आओ हम गैब बीन के पास चलें, क्यूंकि जिसको अब नभी कहते हैं, उसको पहले गैब बीन कहते थे, तब साउल ने अपने नौकर से कहा, तुने क्या खूब कहा, आ हम चलें, सो वो उस शहर को, जहां वो मर्दे खुदा था चले, और उस शहर की तरफ टीले पर चड़ते हुए, उनको कई जवान लड़कियां मिली, जो पानी भरने जाती थी, उन्होंने उनसे पूछा, क्या गैबीन यहां है, उन्होंने उनको जवाब दिया, हाँ है, दे पर दिकरो, क्यूंके वो आज ही शहर में आया है, इसलिए के आज के दिन, उन्चे मुकाम में लोगों की तरफ से कुर्बानी होती है, जो ही तुम शहर में दाखिल होगे, वो तुमको पेश्टर उस से, के वो उन्चे मुकाम में खाना खाने जाए, मिलेगा, क्यूंके उसके बाद महमान खाते हैं, सो अब तुम चर जाओ, क्यूंके इस वक्त वो तुमको मिल जाएगा, सो वो शहर को चले और शहर में दाखिल होते ही देखा, कि सेमुईल उनके सामने आ रहा है, ताके वो उन्चे मुकाम को जाए, और खुदावन ने साउल के आने से एक दिन पेश्टर सेमुईल पर जाहर कर दिया था, कि कल इसी वक्त मैं एक शक्स को बिनियमीन के मुल्क से तेरे पास भेजूंगा, तु से मसा करना, ताके वो मेरी कौम इसराईल का पेश्वा हो, और वो मेरे लोगों को फलिस्तियों के हाथ से बचाएगा, क्यूंके मैंने अपन लोगों पर नजर की है, इसलिए कि उनकी फर्याद मेरे पास पहुंची है, सो जब सेमुईल साउल से दोचार हुआ, तो खुदावन ने उससे कहा, देख, यही वो शक्स है, जिसका जिकर मैंने तुझ से किया था, यही मेरे लोगों पर हकूमत करेगा, फिर साउल ने बता दे के गैबीन का घर कहा है, सेमुईल ने साउल को जवाब दिया, कि वो गैबीन मैं ही हूँ, मेरे आगे आगे उन्चे मुकाम को जा, क्यूंके तुम आज के दिन मेरे साथ खाना खाओगे, और सुब को मैं तुझे रुकसत करूँगा, और जो कुछ तेरे दिल में है सब तुझे बता दूँगा, और तेरे गधे, जिनको खोए हुए तीन दिन हुए, उनका खयाल मत कर, क्यूंके वो मिल गए, और इसराईलियों में जो कुछ मरगूब खातिर है, वो किस के लिए है, क्या वो तेरे और तेरे बाप के सारे घराना के लिए नहीं? साउल ने जवाब दिया, क्या मैं बिन्यामीनी, यनि इसराईल के सबसे छोटे कबीले का नहीं? और क्या मेरा घराना बिन्यामीन के कबीला के सब घरानों में सबसे छोटा नहीं? सो तू मुझसे ऐसी बातें क्यूं कहता है? और सेमुएल साउल और उसके नौकर को महमान खाना में लाया, और उनको महमानों के दर्मियान जो कोई तीस आदमी थे, सदर जगह में बिठाया, और सेमुएल ने बावर्ची से कहा के वो टुकड़ा जो मैंने तुझे दिया, जिसके बारा में तुझसे कहा था के इसे अपने पास रख छोड़ना लेया, बावर्ची ने वो रान ममा उसके जो उस पर था उठा कर साउल के सामने रख दी, तब सेमुएल ने कहा, ये देख जो रख लिया गया था, उसे अपने सामने रख कर खा ले, क्यूंके वो इसे मौईन वक्त के लिए तेरे वास्ते रखी रही, क्यूंके मैंने कहा कि मैंने इन लोगों की दावत की है, सो साउल ने उस दिन सेमुएल के साथ खाना खाया, और जब वो उंचे मुकाम से उतर कर शहर में आए, तो उसने सेमुएल से घर की छट पर बातें की, और वो सवेरे उठे, और ऐसा हुआ, कि जब दिन चड़ने लगा, तो सेमुएल ने साउल को फिर घर की छट पर बुला कर उससे कहा, उठ, कि मैं तुझे रुखसत करूँ, सो साउल उठा, और वो और सेमुएल दोनों बाहर निकल गए, और शहर के सिरे के उतार पर चलते चलते, सेमुएल ने साउल से कहा, कि आपने नौकर को हुकम कर, कि वो हम से आगे भड़े, सो वो आगे भड़ गया, पर तू अभी ठहरा रह, ताके मैं तुझे खुदा की बात सुनाँ,